नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल ओफिशल एस वाई में आपका स्वागत है आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि संसार का सबसे बड़ा पाप क्या है दोस्तों शास्त्रों पुराणों में बताया गया है कि मनुष्य धर्ती पर रहकर जो भी अच्छे या बुरे कर्म करते हैं उन सभी कर्मों का लेखाजोखा मृत्यू के बाद होता है और उसके अनुसार सजा और पुनर्जन्म मिलता है इश्वर की दृष्टी में जो अच्छे कार्म यानि आपके काम होते हैं उसे पुन्य कहा जाता है और जो बुरे कर्म होते हैं, उन्हें पाप कहा जाता है संसार का सबसे बड़ा पाप है, किसी निर्बल को सताना और संसार का सबसे बड़ा दंड भी उस निर्बल के मुख से निकली हाय है क्या आपने कभी लोहे को पिघलते हुए देखा है? लोह पिघलता है इस चम्डी की बनी चीज से निकली हवा से, जरा सोचिए एक मृत पशु की खाल से बनी चीज इतने कठोर लोहे को भस्म कर सकती है ठीक उसी प्रकार आप चाहे जितने भी शक्तिशाली क्यों नहों यदि आपने किसी निर्दोश या निर्बल को सताया तो उसके मन से निकली हाए और उसका श्राप आपके जीवन को भस्म कर सकता है पुराणों में कई अच्छे और बुरे कार्मों के बारे में बताया गया है गरूर पुराण और कठोप निशद में तो यह भी बताय गया है कि मनुष्य को अपने पाप कर्मों के कारण मृत्यू के बाद अलग-अलग तरहे के पापों के लिए कौन-कौन सी अलग सजाएं दी जाती है गरूर पुराण में उल्लेख मिलता है कि मनुष्य धर्ती पर जो कुछ भी पाप करता है उन सभी पापों की अलग-अलग सजा बारी-बारी से मिलती है यम के न्याय में किसी भी पाप की सजा से बचा नहीं जा सकता है गरून पुरान में बताया गया है कि परस्त्री पुरूश संबंध रखने वाले को लोहे के गर्म सलाखों को आलिंगन करवाया जाता है जो पुरूश अपने गोत्र की स्त्री से संबंध बनाता है उसे नर्क की यतना भोग कर लकडबगगा अथ्वा शाही के रूप में जन्म लेना पड़ता है कुमबारी अथ्वा अलपायू कन्या से संबंध बनाने वाले को नर्ग की घोर यातना सहने के बाद अजगर योनी में आकर जन्म लेना पड़ता है जो व्यक्ति काम भावना से फीड़त होकर गुरू की पत्नी का मान भंग करता है ऐसा व्यक्ति वर्षों तक नर्ग की यातना सहने के बाद गिर्गिट की योनी में जन्म लेता है मित्र के साथ विश्वास खात करके उसके पत्नी से संबंध बनाने वाले को यमराज गधा की योनी में जन्म देते हैं लेकिन व्यभिचार और धोखा देने से भी बड़ा एक पाप है जिसकी सजा कठोर है महा भारत के समय एक व्यक्ति ने ऐसा पाप किया था लेकिन आज कल बहुत से लोग ऐसे पाप करने लगे हैं जानिए वह पाप क्या है और इसकी सजा क्या है भगवान श्री कृष्ण ने द्रिष्टी में जो सबसे बड़ा पाप है वह है भून हत्या महा भारत युद्ध समाफ्थ होने के बाद जब द्रोनाचार्य के पुत्र अश्वत्थामा ने उत्तरा के गर्भ में पल रहे बालक परीक्षित पर ब्रहमास्त्र का प्रयोग करके उसकी हत्या कर दी तब भगवान श्री कृष्ण सबसे अधिक क्रोधित हुए था श्री कृष्ण ने उस समय समय ही यह घोशना कर दी थी कि अश्वत्थामा का पाप सबसे बड़ा पाप है क्योंकि उसने एक अजन में बालक की हत्या की थी श्री कृष्ण ने इस पाप की सजा स्वय अश्वत्थामा को दी थी हम जिसका जिक्र यहां कर रहे हैं उस पाप की सजा व्यक्ति को जन्मजन मांतर तक झेलनी पड़ती है इस संसार में अलग-अलग तरीके के लोग होते हैं कुछ लोग बुरे होते हैं जो जिन्दगी भर पाप ही करते रहते हैं तो वहीं कुछ लोग बहुत अच्छे होते हैं जो की कभी भी पाप करने के बारे में सोचते तक नहीं हैं और अच्छे कर्म ही करते मुर्ली धर ने कहा था कि संसार का सबसे बड़ा महापाप किसी औरत की इज़त से खेलना है जो व्यक्ति किसी औरत की इज़त के साथ खेलता है वह इस दुनिया का सबसे बड़ा पाप करता है नारी शक्ति ऐसी शक्ति है जिसका अंदाजा लगाना बहुत ही मुश्किल है नारी को संसार में सबसे ज्यादा पूजनिय माना गया है नारी का अपमान पूरे ब्रहमांड को बरबाद कर देने के बराबर होता है संसार में नारी हर रूप में अपने बच्चे का पालन पोशन करती है जिसे हम प्यार की भाशा में मा कहते हैं यही नारी अलग-अलग रूप में मम्ता का सागर होती है वह कभी मा, कभी पत्नी, कभी बहन हर रूप में केवल सने और मम्ता ही बाटती है हर ग्रंथ में कहा गया है कि नारी का सम्मान करना चाहिए अन्यथा नारी को कष्ट देने वाला व्यक्ति करोडो पापों का भोगी बनता है श्री कृष्ण ने अश्वत्थामा के सिर पर लगा चिन्तामने रत्न छीन लिया और शाप दिया कि तुमने जन्म तो देखा है लेकिन मृत्यू को नहीं देख पाओगे यानि जब तक स्रिष्टी रहेगी तुम धर्ती पर जीवित रहोगे और कष्ट प्राप्त करोगे भुरून की हत्या करने वाले के लिए सबसे कठोर सजा निर्धारित है और ऐसे व्यक्ति को कई युगों तक इस सजा का दंड भुगतना पड़ता है तो दोस्तों यह विडियो आपको कैसी लगी हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और हमारे चैनल ओफिशल एस वाई को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद